नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है हिंदी का भाषिक स्वरूप। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे हिंदी की स्वनिम व्यवस्था और हिंदी ध्वनियों का वर्गीकरण। दोस्तों, जैसे हम हिंदी के भाषिक स्वरूप को पढ़ रहे हैं तो न सिर्फ हिंदी भाषा के बल्कि जब भी हम किसी भी भाषा के स्वरूप को समझने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हमें जिस चीज़ को समझने की ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है उसकी वर्ण व्यवस्था को, मतलब कि उसकी स्वनिम को समझना पड़ता है सबसे पहले हमें। तो चलिए हम हिंदी के भाषिक स्वरूप में सबसे पहले हिंदी की स्वनिम व्यवस्था को ही समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अगर हम हिंदी वर्णों की बात करें या हिंदी वर्ण की बात करें तो सबसे पहले तो यही सवाल उठता है कि वर्ण किसे कहते हैं, मतलब कि ऐसी ध्वनि जिसके हम क्या करें, टुकड़े ना कर पाएँ, वही क्या है, वर्ण है। जैसे अ, आ, इ, ई, इस तरीके के जो ये वर्ण हैं, जो ध्वनियाँ हैं, इन्हीं को क्या कहा जाता है, वर्ण। हम इनको अलग नहीं कर सकते, इनको तोड़ नहीं सकते, खंडित न होने वाली मूल ध्वनि ही क्या है, वर्ण है। फिर वर्णों से ही हमारी आगे क्या निकलती है, वर्णमाला निकलती है, ठीक है। फिर आता है कि स्वनिम, ध्वनि व वर्ण में अंतर क्या है। जैसे मैंने पहले बोला कि उसकी स्वनिम व्यवस्था, उसकी वर्ण व्यवस्था को समझना जरूरी है। तो देखिए, स्वनिम एक स्वन शब्द से निकला हुआ है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है बोलना। लेकिन जो वर्ण है वो है स्वनिम का लिखित रूप। मान लीजिए मैं बोलता हूं क, जब मैं क को लिखता हूं, जो लिखित रूप मेरे सामने है वो क्या है उसका, वो है वर्ण, और उसका जो मौखिक रूप है क, वो एक ध्वनि है, स्वनिम है। तो ये है स्वनिम और ध्वनि में अंतर और वर्ण में अंतर, ठीक है। फिर आता है कि जो वर्ण है उसको हमने एक, सबसे पहले हम देखेंगे कि भाषा के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले किस चीज़ को पढ़ रहे हैं, हम वर्ण को ही पढ़ रहे हैं। इसीलिए भाषा की जो सबसे प्रमुख और सबसे छोटी इकाई मानी जाती है वो है स्वनिम या वर्ण। तो अगर हमसे परीक्षा में इस तरीके से पूछा जाए कि भाषा की छोटी सी छोटी इकाई क्या है या लघुत्तम इकाई क्या है, अगर स्वनिम और वर्ण दोनों होंगे तो हम जाएंगे स्वनिम की ओर, अगर वर्ण होगा तो हम वर्ण को ही सही करेंगे। तो ये हो गया हिंदी का, हिंदी भाषा में वर्ण की भूमिका कि वर्ण क्या किसे कहते हैं और वर्ण और स्वनिम में क्या अंतर है। अगर हम बात करें हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं तो इसमें विद्वानों, इसके पीछे विद्वानों के अलग-अलग मत हैं और ये काफ़ी विवाद का विषय रहा है। लेकिन जो सर्वसम्मति से विद्वानों का मत है वो है कि इसमें बावन ध्वनियाँ हैं। कितने वर्ण हैं इसमें? अधिकतम बावन। तो चलिए ये हो गई वर्णों की बात। अब हम देख लेते हैं कि जो हिंदी वर्ण व्यवस्था है या हिंदी जो स्वनिम व्यवस्था है उसका, उसके प्रकार कितने हैं, है ना, स्वनिम व्यवस्था के प्रकार कितने हैं।
तो ये दो प्रकार की होती है। देखिए, एक है आपकी खंड्य ध्वनियाँ, दूसरी है खंडेतर ध्वनियाँ। तो खंडेतर जो हैं वो हम बाद में देखेंगे, पहले हम देख लें कि खंड्य ध्वनियाँ। खंड्य ध्वनियाँ दो प्रकार की होती हैं, जिनमें आता है आपका स्वर और व्यंजन, और अधिकतर हम इन्हीं को पढ़ते हैं कि स्वर कितने हैं, व्यंजन कितने हैं, ठीक है। तो स्वर और व्यंजन आते हैं आपके खंड्य ध्वनियाँ में, लेकिन जो खंडेतर ध्वनियाँ वो पांच प्रकार की हैं। ये क्या हैं? ये अलग नहीं है किन से? खंड्य ध्वनियाँ से ये अलग नहीं है। ये कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो क्या हैं, स्वतंत्र नहीं होते, लेकिन इन्हें ध्वनियों से अलग भी नहीं किया जा सकता। मतलब कि जैसे हम स्वरों और व्यंजनों को पढ़ते हैं, उनको बोलने के लिए जिन चीज़ों की जरूरत पड़ती है वो चीज़ें हैं ये। जैसे मात्रा, जैसे हम अ में खड़ी पाई लगा देंगे तो उसका आ हो जाएगा। जैसे क में हमने आ की मात्रा लगा दी तो वो क्या है, वो है मात्रा, उसमें आ। कला से काला, कल से कला, है ना। तो ल में आ की मात्रा लगा रहे हैं तो उसमें क्या है, मात्रा है, एक तरीके से उसमें समय भी ज़्यादा लग रहा है, तो उसको कहते हैं मात्रा। तो देखिए ये इसमें कोई अलग ध्वनि तो है नहीं, है ना, सिर्फ उसी को हम क्या कर रहे हैं, आ को ही हम उच्चारित कर रहे हैं। आ में एक तरीके से गुण आ गया, आ में, है ना, ल में जैसे आ का गुण आ गया, ठीक है, तो वो है मात्रा। दूसरा आता है बलाघात। बलाघात से मतलब अभिप्राय है कि हम जब किसी विशेष ध्वनि पर अधिक बल देते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, उसे ही बलाघात कहा जाते हैं, कहा जाता है। जैसे हम बोलते हैं, जैसे वह चल रहा, वह चल रहा है, तो यहाँ पर हम अलग से थोड़ा सा एक स्ट्रेस दे रहे हैं, तो इसी स्ट्रेस को कहा, क्या कहा जाता है, बलाघात कहा जाता है। फिर आता है उसके बाद तीसरा सुर। तो सुर से अभिप्राय देखिए एक, एक तरीके से कंपन आवृत्ति या सुर का प्रमुख कारण होती है। किसका? सुर का। मतलब जैसे हम बोलते हैं ना कि वह सुर में गा रहा है, कभी वो धीरे गा रहा है, कभी ऊंचा गा रहा है, तो इसी को मतलब कभी हाई पिच में, कभी लो पिच में, कभी बीच की, बीच के सुर में गा रहा है, मतलब पूरे सुर में गा रहा है, ठीक है। तो इसको क्या कहा जाता है, सुर बोला जाता है, है ना। तो ये है अगला जो खंडित ध्वनि है उसका एक तरीके से प्रकार। अनुनासिकता, जिसमें हम अनुस्वार का मतलब होता है, जिसमें जैसे, जैसे मान लीजिए आपने बोलना है संवरना, तो उसको सवार, अगर हम अनुस्वार नहीं लगाएंगे तो वो हो जाएगा सवार, अगर अनुस्वार लगेगा तो संवार। तो ये अनुस्वार क्या है, ये ध्वनि है, लेकिन ये स्वर ध्वनि ही उसके ऊपर हम लगाते हैं, कौन सा, अयोग अनुस्वार, जो हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें लास्ट आता है संगम या संहिता। संगम या संहिता से अभिप्राय है कि जब हम मान लीजिए दो भाषिक इकाइयां हैं, उनके बीच में हम थोड़ा सा समय ले लेते हैं, जैसे खा या, है ना। अगर हम इनको अलग अलग कर लेंगे, देखिए खा या, तो ऐसा लग रहा है एक पहला जो शब्द बन रहा है वो खा बन रहा है, दूसरा या बन रहा है, अथवा वाला, ठीक है ना। अगर हम इसको साथ में बोलेंगे तब ये खाया बन जाएगा। तो इसी को कहते हैं संगम, है ना, इस तरीके से। ये है खंडेतर ध्वनियाँ। तो चलिए ये हो गया हिंदी वर्ण व्यवस्था के प्रकार। अब हम देख लेते हैं जो हमारे स्वर कितने हैं और व्यंजन कितने हैं। जैसे हमने पहले बात की थी कि हिंदी में 11 स्वर और 33 व्यंजन है और अधिकतम जो इनकी संख्या बताई गई थी विद्वानों के द्वारा सर्वसम्मति से वो है बावन। तो हम देख लेते हैं अ से लेकर के औ तक ये कितने हैं, ग्यारह हैं। चाहे तो आप गिनती इसकी कर सकते हैं। और इसमें दो आपके अयोगवाह हैं, अंग और अह। तो ये हो गए ग्यारह दो तेरह। अब देखिए व्यंजन, व्यंजनों को याद करने का सबसे सरल तरीका है, देखिए क च ट त प। तो ये पांच वर्ग हैं, क से लेकर के कहाँ तक, म तक। तो इन पांच वर्गों के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं, पच्चीस। प्रत्येक वर्ग में कितने कितने वर्ण हैं, पांच, या ध्वनियां हैं, पांच ध्वनियां। देखिए क ख ग घ ण, तो ये पांच हैं। च वर्ग, इनको इस तरीके से भी याद रखते हैं, क से क वर्ग, च से च वर्ग, ट से ट वर्ग, त से त वर्ग, प से प वर्ग। तो इनमें पांच ध्वनियां हैं। जो ये क से लेकर के म तक की आने वाली ध्वनियां हैं उन्हें कहा जाता है स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन क्या होते हैं ये हम आगे विस्तार से इनको पढ़ेंगे। अगला है य र ल व, इन्हें कहा जाता है अंतस्थ व्यंजन। उसके बाद श श स और ह, इन्हें कहा जाता है ऊष्म व्यंजन। तो आगे है देखिए क्ष त्र ज्ञ और श्र, तो ये क्या है, ये है संयुक्त व्यंजन। उसके बाद ड़ और ढ़, तो ये है उत्क्षिप्त व्यंजन या फिर इन्हें कहा जाता है द्विगुण व्यंजन। तो देखिए जो स्वर थे वो हमारे ग्यारह थे, अयोग वह दो थे, हो गए तेरह। क से लेकर के म तक पच्चीस हो गए, पच्चीस और तेरह हो गए अठतीस, और उसके बाद य र ल व अठतीस और चार बयालीस, बयालीस, उसके बाद श श स ह, तो ये हो गए बयालीस चार छियालीस, और फिर क्ष त्र ज्ञ और श्र ये संयुक्त व्यंजन हो गए छियालीस चार पचास, और उसके बाद ड़ और ढ़ ये हैं उत्क्षिप्त व्यंजन, इनके समेत हो गई कितनी संख्या, बावन। तो इस प्रकार हमारे स्वर भी आगे, व्यंजन भी आगे, संयुक्त व्यंजन भी आगे, उत्क्षिप्त भी आगे और अयोगवाह भी इसी में समाहित हैं। तो ये है संपूर्ण हिंदी की वर्णमाला। अब हम देख लेते हैं आगे हिंदी ध्वनियों का वर्गीकरण, जो ध्वनियों को बांटा कैसे गया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि स्वरों का वर्गीकरण कैसे हुआ है। तो जो सबसे पहले हुआ देखिए वो उच्चारण के आधार पर, मतलब उच्चारण स्थान कहाँ कहाँ है। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि कौन से वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है। दूसरा है मात्रा के आधार पर, तीसरा जीभ की स्थिति के आधार पर, चौथा मुख विवर के आधार पर और पांचवा ओष्ठ की स्थिति के आधार पर। तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं उच्चारण के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। अगर हम उच्चारण स्थान के आधार पर स्वरों के वर्गीकरण की बात करें तो अ और आ जो इनकी उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। जब भी हम अ और आ का उच्चारण करते हैं तो आवाज़ कंठ से आती है, गले से आती है। ई ई तो इनका उच्चारण स्थान है तालव्य, और उ और ऊ का है ओष्ठ्य। जब हम उ का उच्चारण कर रहे हैं तो हमारे ओष्ठ में क्या हो रहा है? विकार उत्पन्न हो रहा है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? ओष्ठ्य ध्वनियाँ कहा जाता है। ए और ऐ, तो इनको बोलने में कंठ और तालु दोनों का सहारा लेना पड़ रहा है, तो इसलिए इन्हें कहा जाता है कंठ तालव्य। और ओ और औ ये है कंठ और ओष्ठ्य ध्वनियाँ, तो इनको बोलने में हमने गले और अपने ओंठों का सहारा लेना पड़ रहा है, इसलिए इनको कहा जाता है ओष्ठ्य ध्वनियाँ। तो उच्चारण के स्थान पर देखिए कितने भागों में बांटा गया है, पांच भागों में, कंठ, तालव्य, ओष्ठ्य, कंठ तालव्य और कंठोष्ठ्य। तो इसके आधार पर ये प्रकार हैं। अब हम देख लेते हैं दूसरा, मात्रा के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। तो ये तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। तो कौन कौन से ह्रस्व हैं ये हम सब जानते हैं कि जिनको बोलने में कम समय लगे, और दीर्घ क्या है जिनको बोलने में ह्रस्व की अपेक्षा दुगना समय लगे या अधिक समय लगे। और इसके अलावा प्लुत स्वर, तो प्लुत स्वर हिंदी में बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ओम का उच्चारण करते हैं तो ओ को जब हम लंबा खींचते हैं तो मतलब इसमें अधिक से अधिक समय लग जाता है, तो इन स्वरों को क्या कहा जाता है? प्लुत स्वर कहा जाता है। तो ये हो गया मात्रा के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। अब हम देख लेते हैं कि जीभ की स्थिति के आधार पर स्वरों का जो है वर्गीकरण कैसे होता है। तो देखिए सबसे पहले आता है इसमें जैसे हमारा अ वर्ण आता है तो उसको कहते हैं मध्य स्वर। देखिए मध्य स्वर क्या होते हैं, मतलब जीभ का या जिन स्वरों के उच्चारण में हमारी जीवा का जो बीच का भाग है वो काम करता है, ठीक है। मतलब ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में जीवा का बीच वाला हिस्सा कार्य करे वो कहलाते हैं मध्य स्वर, ठीक है। जैसे जैसे है अ, तो अ में देखिए कहाँ से जीवा आ रही है, अ बीच से लग रही है ना कहीं, तो वो है मध्य स्वर। दूसरा आता है अग्रस्वर। अग्रस्वर में आते हैं ई, ई, ए, ऐ। अग्र का मतलब होता है आगे, मतलब हमारी जीभा का जो आगे वाला भाग अगर कार्य कर रहा हो तो उसी को कहा जाता है अग्रस्वर। ई, तो जीभ आगे से लग रही है ना कहीं पर, ई, ई, ए, ऐ, इसलिए इनको क्या कहा जाता है अग्रस्वर। पश्च स्वर, पश्च का मतलब होता है पीछे, मतलब जीभ की पीछे वाला भाग जब कुछ कार्य करता है या मतलब जिन ध्वनियों का उच्चारण कर कहाँ से हो, जीभ के पीछे वाले भाग से हो, उन्हें कहा जाता है पश्च स्वर। तो इसमें आता है आ, उ, उ, ओ, औ। तो ये हमारे जीभ की स्थिति के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण हो गया कि तीन आधारों पर होता है, मध्य, अग्र, पश्च, ठीक है। या कुछ लोग अग्र को पहले लेते हैं कि अग्र, मध्य और पश्च, आगे, बीच का और पीछे वाला भाग जीभ का। तो चलिए अगला जो प्रकार देख लेते हैं वो है मुख विवर के आधार पर। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। जो हम उसमें पढ़ रहे थे ब्रज भाषा और कौरवी भाषा में, खड़ी बोली में, उसमें हम ये चीज़ देख रहे थे कि उनमें समृद्ध स्वर हैं, अर्ध समृद्ध हैं कईयों में, है ना। तो यहाँ पर हम इनको देख लेते हैं कि क्या समृद्ध होता है और क्या अर्ध समृद्ध होता है। तो समृद्ध का मतलब होता है, देखिए, जिनके उच्चारण में जो हमारा मुंह है वो एक तरीके से क्या बंद रहे, है ना, उसको क्या कहा जाता है, समृद्ध स्वर कहा जाता है। जैसे ई ई, इनको जब हम उच्चारित करते हैं तो मुंह बंद रहता है, ई ई उ उ। लेकिन अगला है देखिए अर्धसंवृत, जिनमें मुंह हमारा आधा बंद रहता है, पूरा नहीं होता बंद, आधा बंद रहता है। देखिए जैसे ए ओ, ठीक है, तो इन्हें कहा जाता है अर्धसंवृत। विवृत स्वर, तो विवृत स्वर का मतलब होता है कि जिन स्वरों के उच्चारण में हमारा मुंह पूरी तरह से खुला रहे, तो आ देखिए पूरा खुल जाता है ना हमारा मुंह, आ, तो ये क्या है, ये है विवृत स्वर। फिर आता है अर्धविवृत। अर्धविवृत का मतलब जिनमें आधा खुला रहे, जैसे ऐ, औ, अ, तो ये है अर्धविवृत स्वर। बहुत ही सिंपल और बहुत ही साधारण है ये, इनमें कंफ्यूज नहीं होना कि ये संवृत और अर्धसंवृत कहाँ से आ गया। तो ये हो गया मुख विवर के आधार पर। अगला जो है इसमें ओष्ठ की स्थिति के आधार पर, मतलब कि ओष्ठ की स्थिति के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण किस प्रकार होता है कि जब हमारे ओंठों का जो है आकार गोल अगर हो तो उसे कहते हैं हम वृत्तमुखी, अगर गोल आकार ना हो स्वरों के उच्चारण करते समय तो वो अवृतमुखी स्वर हो जाएंगे। तो सबसे पहले वृत्तमुखी देख लेते हैं कि कौन-कौन ऐसे स्वर हैं जिनका उच्चारण करते समय हमारे जो ओंठ हैं वो गोलाकार होते हैं। देखिए उ, ओ, उ, औ, तो ये जो स्वर हैं इनके उच्चारण में हमारा क्या हो रहा है, ओंठों का आकार गोल हो रहा है। लेकिन अ, आ, इ, ई, ए, ऐ, इनके उच्चारण में हमारा जो मुंह है वो ओंठ, हमारे जो ओंठ है वो गोल नहीं हो रहे हैं, इसलिए इनको कहा जाता है अवृतमुखी। तो क्लियर है ओष्ठ की स्थिति के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही था दोस्तों। अगली वीडियो में हम देखेंगे व्यंजनों का वर्गीकरण। आज हमने पढ़ा स्वरों का वर्गीकरण कितने आधारों पर होता है। I hope आप लोगों ने इस चीज़ को अच्छे से समझा होगा। तो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।